Hey guys, welcome to the Pepcoding channel. तो आज हम टी टेस्ट के बारे में देखेंगे कि टी टेस्ट का सिग्निफिकेंस क्या है और वो किस तरीके की टेस्टिंग में हेल्प करता है। तो सबसे पहले एक चीज़ हम पे पता होनी चाहिए कि ये जो होता है ये हमारा पैरामीटराइज टेस्ट होता है। पैरामीटराइज टेस्ट का मतलब क्या है कि हमारे पास मीन और वेरिएंस दोनों गिवन होगा। तो मीन भी गिवन होगा हमें और वेरिएंस भी गिवन होगा जिस डेटा सेट में हम टी टेस्ट लगाना चाह रहे हैं, ठीक है। और नेक्स्ट चीज़ हमें पता होनी चाहिए कि हम, हम नल हाइपोथेसिस और ऑल्टरनेट हाइपोथेसिस के बारे में जानते ही हैं। तो नल हम किसी भी दो वैल्यूज़ को बेसिकली जब कंपेयर करते हैं कि कौन सी बेटर है, ठीक है, उसी में हम टी टेस्ट को जनरली यूज़ करते हैं। तो नल हाइपोथेसिस में हम यही कंसिडर करते हैं कि दोनों में कुछ डिफरेंस ही नहीं है, दोनों इक्वल है। और ऑल्टरनेट हाइपोथेसिस में हम कंसिडर करते हैं जो भी उसका ऑल्टरनेटिव वैल्यू आएगी, ठीक है। तो हम एच नॉट के बारे में जानते ही हैं, नल हाइपोथेसिस, और एच वन ए या फिर एच वन, ये तो हम जानते ही हैं नल हाइपोथेसिस और ऑल्टरनेट हाइपोथेसिस। तो इस एग्जाम्पल को समझने के लिए हम क्या करते हैं, हम दो क्लास कंसिडर करते हैं, एक क्लास ए है और एक क्लास बी है, ठीक है। क्लास ए के जो मार्क्स है ना, क्लास ए और बी में एक टेस्ट हुआ, मैथ्स का टेस्ट हुआ, ठीक है। तो मैथ्स का जो टेस्ट हुआ उसमें क्लास ए में समझ लीजिए एन वन बच्चे थे यानी कि ट्वेल्व बच्चे थे, और क्लास बी में एन टू बच्चे थे यानी कि फोर्टीन बच्चे थे, ठीक है। और इनका जो मीन निकल के आया मार्क्स का, समझ लीजिए फिफ्टी मार्क्स का टेस्ट हुआ, इनका जो मीन निकल के आया ना एक्स बार ए ट्वेंटी फाइव का, फिफ्टी परसेंट वाला मीन, और एक्स बार बी आया मेरा ट्वेंटी सेवन, ऑलमोस्ट सेम, ठीक है। और इधर मेरा जो वेरिएंस आया सिग्मा ए स्क्वायर वो आया मेरा zero point zero nine seven, और सिग्मा स्क्वायर बी इधर का वेरिएंस आया मेरा ज़ीरो पॉइंट वन सिक्स, ठीक है। तो ये मेरे पास कुछ ऐसा डेटा गिवन है। अब मैं अब मुझे कोई बोलता है कि बताओ कि क्लास ए ने मैथ्स टेस्ट में बेटर परफॉर्म किया या क्लास बी ने मैथ्स टेस्ट में बेटर परफॉर्म किया, तो मैं कैसे कैलकुलेट करूँगी। एक तरीका है कि मैं नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन लगा के देख लूँ। चलिए आइए देखते हैं नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन में क्या होगा। अगर मैं नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का कर्व बनाती हूँ, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का अगर हम कर्व बनाने जाते हैं तो क्या होगा, इधर मेरे आ जाएंगे स्टूडेंट्स और इधर आ जाएगा मेरे मार्क्स, ठीक है। और समझ लीजिए ये ए का कर्व आ रहा है, बेल शेप का नॉर्मलाइज्ड कर्व, ठीक है। और ये मेरा बी का कर्व आ रहा है, बी की ऑब्वियसली मीन वैल्यू ज़्यादा है और ए की कम है, है ना। तो मैंने बोल दिया कि बी की जो है वो मीन वैल्यू ज़्यादा है, एक्स बार बी जो है वो ग्रेटर है एक्स बार ए से, ये मेरे मीन को ही सिग्निफाई करते हैं ना ये वाली वैल्यू। तो अगर मैंने बोल दिया एक्स बार बी जो है वो मेरा बड़ा है एक्स बार ए से, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा मेरा कि क्लास वाली बी जो है उसने बेटर परफॉर्म किया है। अगर क्लास बी ने बेटर परफॉर्म किया है तो ये जो मेरा डिस्ट्रीब्यूशन मुझे दिख रहा है 0.097 और 0.16 का, अगर मैं कोई और सैम्पल वैल्यूज़ लेने लगी और उनमें से मीन कैलकुलेट करने लगी तो मुझे दिख रहा है कि क्लास बी में बहुत ज़्यादा वेरिएशन है as compare to class A. इधर 0.16 का वेरिएशन है और 0.097 का वेरिएशन है। तो मुझे इससे पता लगता है कि मैं ये नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व सिंपली से जज नहीं कर पा रही हूँ कि क्लास ए बेटर परफॉर्म कर रही है या क्लास बी बेटर परफॉर्म कर रही है, क्योंकि इससे क्या होगा, हमारा ग्राफ फ्लैटन होता जाएगा, ठीक है, जैसे जैसे वेरिएंस चेंज होगी। तो अब मैं क्या कर सकती हूँ, कैसे डिटरमाइन कर सकती हूँ, मैं कर सकती हूँ टी वैल्यू से। किससे डिटरमाइन कर सकते हैं हम, टी वैल्यू से या फिर टी स्कोर से। जितना मेरा टी स्कोर ज़्यादा होगा उतना मेरा इन दोनों में सिमिलैरिटी, उतना हमारे टी स्कोर की जो वैल्यू जितनी ज़्यादा होगी उतनी हमारी सिमिलैरिटी ज़्यादा होंगी इन दोनों क्लासेस में, क्लास ए और बी में, और जितनी कम होगी उतनी सिमिलैरिटीज़ कम होंगी। तो इस चीज़ को जज करने के लिए हमारे पास एक होती है क्रिटिकल वैल्यू। क्रिटिकल वैल्यू हम टी टेबल से निकालेंगे, वो भी हम देखेंगे आगे कैसे करते हैं। अगर क्रिटिकल वैल्यू से कम आ रही है हमारी ये वाला टी स्कोर, ठीक है, जिसका भी हम फॉर्मूला देखेंगे, अगर क्रिटिकल वैल्यू से कम आ रहा है हमारे तो हम इसको एक्सेप्ट कर लेते हैं, और अगर ज़्यादा आ रही है तो हम इसको रिजेक्ट कर देते हैं। किस चीज़ को रिजेक्ट कर देते हैं, नल हाइपोथेसिस को। नल हाइपोथेसिस तो हम क्या मान के चलेंगे यहाँ पे कि class A and class B have the same score, have the, uh, perform equally well, okay, perform equally well. तो ये हमने जान लिया कि क्रिटिकल वैल्यू एक्सेप्ट कब करती है और रिजेक्ट कब करती है। अब देखते हैं कि टी वैल्यू और टी स्कोर कैलकुलेट करने का फॉर्मूला क्या होता है। बहुत ही सिंपल फॉर्मूला होता है, कुछ नहीं करना होता हमें। का फॉर्मूला होता है टी स्कोर कैलकुलेट करने का फॉर्मूला हमारा ये होता है।
X bar of A minus X bar of B upon under root of जो हमारा वेरिएंस आया था, है ना, sigma square A upon N one या फिर N A plus sigma square B N B. ये टी स्कोर हम इस फॉर्मूला से कैलकुलेट कर सकते हैं बहुत आराम से, और फिर हम इसको क्रिटिकल वैल्यू से कंपेयर करते हैं। ओके गाइज, इस वाली चीज़ में, इस फॉर्मूला में हमें एक और चीज़ कंसिडर करनी पड़ेगी, वो है हमारा मॉड, ताकि हम नेगेटिव वैल्यूज़ को एलिमिनेट कर सकें। ठीक है, तो चलिए अब टी स्कोर कैलकुलेट करते हैं अकॉर्डिंग टू हमारी जो दो क्लासेस हैं उसके हिसाब से। तो हमारा एक्स बार ए जो था वो था हमारा 25, एक्स बार बी था 27 और सिग्मा स्क्वायर है 0.097, सिग्मा स्क्वायर बी है 0.16। तो ले लेते हैं। तो टी स्कोर हमारा क्या आएगा, वो आएगा हमारा मॉड में 25 माइनस 27 अपॉन में under root sigma square A था मेरा 0.097 अपॉन, एक बार ज़रा एन ए देखा थे, एन वन यानी एन ए ट्वेल्व है हमारा और एन टू यानी एन बी जो है वो 14 है। ठीक है, अब ये पूरी कैलकुलेशन करने के बाद मेरा आंसर पता है क्या आता है, मेरा आंसर आता है 14.59। ठीक है, ये मेरा टी स्क्वायर आ गया। अब हम देखते हैं कि इसमें कैसी हमारी वैल्यूज़ हैं और क्या हम क्रिटिकल वैल्यू से प्रेडिक्शन कर सकते हैं। तो चलिए, ये जो हमारा टी स्कोर आया है इसको हमें टी टेबल से कंपेयर करना होगा। तो ये नेक्स्ट पेज पे चलते हैं और टी टेबल से कंपेयर करते हैं। 14.59 टी स्कोर मैं अपना याद रख रही हूँ। ये है मेरा टी टेबल, ठीक है, यहाँ पे है मेरी डिग्री ऑफ फ्रीडम्स और यहाँ पे है ये मेरी अल्फ़ा यानी कि एरर सिग्निफिकेंस, कितना एरर मैं टॉलरेट कर सकती हूँ। One tail, two tail, one tail जो है वो मेरा सिग्निफाई करता है अगर मैं सैम्पल को पॉपुलेशन से कंपेयर करती हूँ तो हम वन टेल वाला टेस्ट देखते हैं। टू टेल टेस्ट हम कब देखते हैं, जब हम दो सैम्पल्स को कंपेयर कर रहे हैं। तो यहाँ पे हमारे पास दो सैम्पल्स है, क्लास ए और क्लास बी, तो इसलिए हम दो क्लासेस जो है वो हमारी पॉपुलेशन है, इनमें से हम सैम्पल्स को कंपेयर कर रहे हैं, तो इसलिए हम टू टेल टेस्ट लेंगे। और यहाँ पे जो मैं अल्फ़ा लेने वाली हूँ वो है 0.05, तो टू टेल के लिए 0.05 जो है वो मेरा अल्फ़ा है।
और ये जो है, ये क्या है मेरा? ये है मेरा डिग्री ऑफ फ्रीडम। अब डिग्री ऑफ फ्रीडम कैसे कैलकुलेट करते हैं, ज़रा डिग्री ऑफ फ्रीडम ज़रा देख के आते हैं कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो ये डिग्री ऑफ फ्रीडम कैलकुलेट करते हैं। डिग्री ऑफ फ्रीडम का बहुत ही सिंपल फॉर्मूला है, वो है N A minus one plus N B minus one. N A मेरा क्या था? एन ए था मेरा ट्वेल्व और एन बी था मेरा fourteen. Twelve minus one plus fourteen minus one यानी कि इलेवन प्लस थर्टीन। तो ज़रा यहाँ पे लिखते हैं, ये बनेगा twelve minus one plus fourteen minus one, eleven plus thirteen is equals to twenty four. तो मेरा डिग्री ऑफ फ्रीडम यहाँ पे कितना आ गया? ट्वेंटी फोर आ गया। अब मैं टेबल के कॉरस्पॉन्डिंग यहाँ पे ट्वेंटी फोर को चेक कर सकती हूँ। ये मेरा ट्वेंटी फोर आ गया डिग्री ऑफ फ्रीडम, और हमने टू टेल टेस्ट लिए तो मैं इसी वाले कॉलम को कंसिडर करूँगी, टू टेल वाले को। और हम अल्फा क्या कंसिडर कर रहे हैं? ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव कर रहे हैं फॉर टू टेल। तो इस तरीके से हम टी टेबल को देखेंगे और इसके अलॉन्ग चलते जाएंगे। और ये हमारा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव पे हमारी कुछ वैल्यू आ रही है टू पॉइंट ज़ीरो सिक्स फोर। इसको ज़रा एक बार मैं एक्सपैंड कर देती हूँ, टू पॉइंट ज़ीरो सिक्स फोर ये वैल्यू आ रही है हमारी, ठीक है। इस वैल्यू को ज़रा हम लिखते हैं यहाँ पे अकॉर्डिंग टू द टेबल। जो हमारी क्रिटिकल वैल्यू आ रही है वो क्या है? वो आ रही है मेरी टू पॉइंट ज़ीरो सिक्स फोर, ठीक है। और हमारा टी स्कोर क्या आया था? टी स्कोर ज़रा लिखें एक बार। टी स्कोर आया था हमारा फोर्टीन पॉइंट फाइव नाइन, ठीक है। अब इससे ज़रा हम कंपेयर करते हैं तो फोर्टीन पॉइंट फाइव नाइन जो है वो हमारा टी वैल्यू का जो क्रिटिकल वैल्यू है उससे ज़्यादा है, है ना। तो टी स्कोर जो है वो मेरा यहाँ पे सॉरी टी स्कोर जो है वो मेरा ज़्यादा है क्रिटिकल वैल्यू से।
तो इससे मैं क्या कंक्लूड कर सकती हूँ, अगर मेरी वैल्यू ज़्यादा होती है तो मैं क्या करती हूँ, हमने जो पीछे लिखा था ज़रा उसको देख कर आते हैं, तो मैं रिजेक्ट कर देती हूँ, और अगर कम होती है तो क्या करती हूँ, एक्सेप्ट करती हूँ। तो यहाँ पे मेरी क्रिटिकल वैल्यू से जो वैल्यू है वो ज़्यादा आ रही है, टी स्कोर मेरा ज़्यादा आ रहा है, तो इसलिए मैं अपनी नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट कर दूंगी। और मेरी नल हाइपोथेसिस क्या थी कि class A and class B perform equally well. अगर मेरी नल हाइपोथेसिस जो है वो रिजेक्ट होती है तो मेरी ऑल्टरनेट हाइपोथेसिस जो है वो ट्रू हो जाती है। ऑल्टरनेट हाइपोथेसिस क्या है, ज़रा पहले हम ज़रा इसको देख कर आते हैं कि मैं कहना क्या चाह रही हूँ। इसको ज़रा हम ले जाते हैं। तो इससे मैं क्या कंक्लूजन निकाल सकती हूँ कि मेरा टी स्कोर जो हो गया वो रिजेक्ट हो गया है, यानी कि मेरी नल हाइपोथेसिस जो है, sorry H naught, H naught जो है वो मेरा रिजेक्टेड है। और एच नॉट क्या था कि मेरी both the classes have performed equally well. अगर मेरा नल हाइपोथेसिस रिजेक्ट हो जाता है क्योंकि वो क्रिटिकल वैल्यू से ज़्यादा आ रहा है, तो इसका मतलब मेरा क्या एक्सेप्ट होगा, ऑल्टरनेट हाइपोथेसिस, कि दोनों में कुछ सिग्निफिकेंट डिफरेंस है, या तो क्लास ए बेटर परफॉर्म कर रही है या क्लास बी बेटर परफॉर्म कर रही है। तो इससे मेरा ऑल्टरनेट हाइपोथेसिस जो होता है वो ट्रू हो जाता है, क्योंकि मेरा जो टी स्कोर है वो क्रिटिकल वैल्यू से ज़्यादा आया, जिसकी वजह से मेरा नल हाइपोथेसिस जो हो गया रिजेक्ट हो गया। ये हम पहले देख चुके हैं कि अगर हमारा क्रिटिकल वैल्यू से ज़्यादा आएगा टी वैल्यू या टी स्कोर तो हम नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट कर देंगे और ऑल्टरनेट हाइपोथेसिस को ट्रू मानेंगे। ये मेरा ट्रू आ जाएगा क्योंकि मतलब हमारे दोनों क्लासेस यानी ए और बी में कुछ सिग्निफिकेंट डिफरेंस है, या तो क्लास ए की परफॉर्मेंस बेटर है या क्लास बी की परफॉर्मेंस बेटर है। Thank you for your patience, thank you for watching Pepcoding. I hope आपको ये टॉपिक समझ आया होगा, क्लियर हुआ होगा। Thank you so much.